नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल beeru academy पर। डियर, बात करेंगे CTET EXAM को पास करने की मात्र चुटकियों में ट्रिक है। बहुत से ऐसे शिक्षक साथी हैं हमारे जिनके पास समय का अभाव रहता है और वो CTET की तैयारी अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं डियर, तो उनके लिए एक रामबाण ट्रिक है। पूरी वीडियो को देखिएगा, इसमें हम पॉजिटिव और निगेटिव कीवर्ड्स की बात करेंगे। और आप ये मान लीजिए कि यहाँ से अगर आपने इसको समझ लिया तो CTET EXAM आप चुटकियों में पास कर ले जाएंगे। डेढ़ सौ अंक की इस परीक्षा में लगभग नब्बे से ज़्यादा अंक केवल इन्हीं कीवर्डों पर टिके होते हैं। अगर आपने पॉजिटिव और निगेटिव कीवर्ड को समझ के पकड़ लिया तो आप CTET महज चुटकियों में पास कर सकते हैं डियर। आइए आपको दिखाते हैं पूरे कीवर्ड। जब प्रश्न में सकारात्मक पूछे, मान लीजिए कोई प्रश्न है और वहां पर पॉजिटिव पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है, तो आप देखना उसमें गौर करके उसमें इन ऑप्शनों में से कोई ना कोई एक कीवर्ड आपको छुपा जरूर मिलेगा। पहला कीवर्ड है करके सीखने पर, यानी कि आप देखते हैं कि जो बच्चा है उसको करके सीखने का जो बात है वो एनसीएफ के द्वारा की जाती है और एनसीएफ करके सीखने पर बात करता है। हस्तपरक ये ऑप्शन में जरूर रहेंगे, करके सीखना, हस्तपरक, सम्मान, समाज की बात जहां हो, समाजीकरण हो, जहां प्रोत्साहन देकर बालक को पढ़ाया लिखाया जाता है, कोई चीज़ मोटिवेट की जाती है। बालकों की जो जिज्ञासाएं हैं, जैसे कोई चीज़ उसको नहीं आ रही है वो उसके बारे में बार बार पूछता है तो उसकी जो जिज्ञासा होती है, बाल केंद्रित एजुकेशन, ये सारे चीज़ें जो है आपको प्रश्न के ऑप्शंस में जरूर दिखाई देंगे। बारीकी से जब आप प्रश्न को पढ़ेंगे तो ये सारे कीवर्ड उसमें मिलेंगे। अगर प्रश्न में पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही है, चार ऑप्शन होते हैं, अगर उसमें सही ऑप्शन को चुनना है तो इन कीवर्डों का होना वहाँ हंड्रेड परसेंट मौजूद होंगे डियर। दैनिक जीवन से जोड़कर बिल्कुल एनसीएफ हमारा यही कहता है कि कोई भी चीज़ बालक को हमें पढ़ानी है, सिखाना है तो उसके दैनिक जीवन से जोड़ते हुए से उसे पढ़ाइए, क्योंकि उसका लाभ ये होता है कि दैनिक जीवन में बच्चा जब शुरुआत में अपने परिवार या माता-पिता के पास होता है तो उन चीज़ों को वो देखता रहता है और उसी से जब कोरिलेट करके आप पढ़ाएंगे आसानी से समझ जाता है डियर। लोकतांत्रिक और प्रजातांत्रिक वातावरण होना चाहिए, जहां प्रजातांत्रिक का और लोकतांत्रिक का अर्थ ये होता है डियर, जहां पर उसकी भावनाओं को कद्र मिले, उसकी बात को सुना जाए, उसकी बात को समझी जाए डियर। तो ये पॉजिटिव कीवर्ड है डियर। और आगे दिखाते हैं आपको, आप देख पा रहे हैं समावेशी शिक्षा। जी हाँ, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात की जा रही है, जहां पर सभी छात्रों को एक साथ जो है पीयर ग्रुप टीचिंग कराई जाती हो, समावेशी किया जाता हो। जैसे मूक बधिर विकलांग है तो उसको भी एक साथ मिलाकर पढ़ाया जाता है डियर, वो समावेशी कक्षाएं होती हैं। पॉजिटिव में ये सारे कीवर्ड आते हैं। द्रव्य दृश्य श्रव्य सामग्री का समुचित प्रयोग, जैसे आप देखते हैं ओ एच पी है, ओवरहेड प्रोजेक्टर, डिजिटल श्यामपट्ट हो गया, ये सब दृश्य श्रव्य सामग्रियों में आती हैं। माइक में आप देखते हैं स्पीकर, माइक फोन इत्यादि के माध्यम से भी छात्रों को पढ़ाया लिखाया जाता है।
बात करें अगर विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रयोग, जी हाँ, उसकी मातृभाषा को हमें सम्मान देना है। बच्चे की जो मातृभाषा होती है उसको उसी में पढ़ाने की पहले कोशिश की जाती है, उसके भाषा को उचित तरीके से सम्मान देना है, वो क्या कहना चाहता है उन सब चीज़ों को समझना होता है डियर। संसाधन और विभिन्न गतिविधियों के साथ जब आप उसे एजुकेशन मुहैया कराएंगे वो समझ ले पाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये positive tag word आपको समझ में आए होंगे। जहां पर धनात्मकता की चीज़ पूछे जाए प्रश्न में, वहां पर ये सारी चीज़ें आपको जो है tag word जरूर मिलेगा। अब बात कर लेते हैं निगेटिविटी की, जहां पर प्रश्न में नकारात्मकता की बात पूछी जाए कि कौन सा निम्नलिखित में से विकल्प नहीं होगा। देखिए डियर, ये चाहे आप ईवीएस का पेपर देंगे, pedagogy का देंगे, मैथ का देंगे, हर जगह ये ट्रिक फॉलो होगी डियर। जब निगेटिविटी पूछे तो प्रश्न में केवल लिखा होगा, मात्र लिखा होगा, सिर्फ लिखा होगा। आप देखिएगा सट सीधे उसी विकल्प को सेलेक्ट कर देना है, वही एकदम सच होगा। रटना, याद करना, कंठस्थ करना, दंड देना, सजा देना, हतोत्साहित करना बालक को, या बालक को एक तरीके की समस्या समझना, ये सारे ऑप्शन निगेटिविटी को जो है दर्शाते हैं डियर। इसमें पुस्तक केंद्रित हो, शिक्षक केंद्रित हो, ये सारे ऑप्शन निगेटिविटी को दर्शाती हैं। जहां पर नकारात्मक पूछे या निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है विकल्प, वहां पर ये सारे कीवर्ड आपको मिलेंगे। पूरे डेढ़ सौ प्रश्नों में हर जगह tag word जरूर यूज होता है CTET में। CTET जो है कहीं ना कहीं थिंकिंग एबिलिटी को टेस्ट करता है डियर। आपकी जो कंसेप्चुअल माइंड होता है उसको वो देखता है और उसी के आधार पर ये सारे tag word उसमें लगे होते हैं डियर। बात कर लेते हैं अगले tag word, tag word की। तो पहला है जेंडर बायोस, यानी कि जहां पर लड़के और लड़कियों में लिंग भेद के आधार पर जो भेदभाव किया जाता है वो भी नकारात्मकता की ओर इशारा करता है डियर। नोट कर लीजिएगा, जेंडर बायोस, लैंगिक असमानता मिल जाए ऑप्शन में, निष्क्रिय मिल जाए, कोई चीज सीमित करने की बात की जाए, कोई व्याख्या आपको मिल जाए, परिभाषा मिल जाए, शब्दावली मिल जाए, रटने की बात आ जाए, बच्चे के विचार और त्रुटियों को महत्व अगर आप नहीं दे पा रहे हैं तो सारी चीज़ें निगेटिविटी की ओर दर्शाती हैं डियर। रटने की जहां बात आ जाए, परिभाषा जहां आप रटाने की बात आ जाए, शब्दावली आ जाए, सीमित ज्ञान आ जाए, संकुचित आ जाए, निष्क्रिय आ जाए, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं नकारात्मकता की ओर इशारा करती हैं डियर। इस वीडियो को आप दो से तीन बार जरूर देखिएगा डियर, तो आप निगेटिव और पॉजिटिव जब tag word समझ जाएंगे तो आप जो CTET exam है उसे मात्र चुटकियों में जो है सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि CTET का जो एग्जाम है वो आने वाले अट्ठाईस से शुरू होगा, अट्ठाईस दिसंबर से इसके पेपर जो है शुरू होना है। तो आप लोग इन टैग वर्डों को जरूर पढ़कर जाइएगा, दो से तीन बार इन टैग वर्डों को जरूर रिवाइज कीजिएगा, आप आसानी से CTET exam को चुटकियों में जरूर पास कर पाएंगे। अभी भी अगर आपका कोई सवाल रह गया हो, समझ में ना आया हो कोई tag word, कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से प्रेषित किया जाएगा। ऐसे ही निरंतर चुटकियों में सॉल्व होते हुए जो ट्रिक हैं इस चैनल पर लगातार आते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।